सर ISRO की तरफ से जब ISRO को इस बात का पता चला तो ISRO ने भी काम को स्वीकारा है और इसनो और ISRO ने जो है ऐसा कहा कि हम भी ऐसी प्रतियोगिता करते रहते हैं, उसका भी ध्यान रखिएगा। तो अब तो तो अब उनका भी ध्यान रखा है। ये ये ISRO का ऑफिशियल लेटर है। उमा महेश्वरन सर ने साइंटिफिक सेक्रेटरी हैं, उन्होंने ये ये लेटर भेजा है। टीम है, उन्हें कनाडा ने तीस हज़ार कैनेडियन डॉलर दिए हैं इनाम के तौर पे, जो कि दोनों ही भारतीय रुपए में लगभग अट्ठारह लाख रुपए करीब बैठते हैं। तो ये जो है इन्हें इनाम देने के लिए ये दुबई में एक सेमिनार रखा गया था, एक प्रोग्राम रखा गया था, जिसकी जानकारी मेल के ज़रिए आई थी। ये उस मेल का प्रिंट आउट है।
नमस्कार साथियों, मैं ब्रजमोहन और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. साथियों, इस वक्त हूँ मैं गाजियाबाद के नंदग्राम में। मेरे साथ मौजूद हैं अजय। अजय जी को आप जानते होंगे, आपने पहले वीडियो देखा होगा, काफ़ी वायरल भी रहा हमारे चैनल पर ये वीडियो इनका। तो इनके बारे में बताया गया था कि इनका सिलेक्शन NASA के लिए हुआ है, इनकी जो टीम है उसका। तो ये इस वीडियो में जो आपको जानकारी मिली उसके बाद क्या हुआ ये सब हम जानेंगे खुद अजय से, क्योंकि जिस प्रकार से इनका सिलेक्शन हुआ था NASA की टीम में, जो फूड चैलेंज करके कुछ उस मिशन का नाम था। तो अजय जी, स्वागत है हमारे चैनल में।
सर बहुत बहुत धन्यवाद आप आपका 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 और आपके चैनल का कि आप यहाँ आए।
तो मतलब जैसे आपने पहले हमारे चैनल के माध्यम से बताया कि आपका NASA में सिलेक्शन हुआ था, जो फूड चैलेंज था, उसके बारे में थोड़ा बताइए, तब की स्थिति क्या, मतलब अब अब क्या नया हुआ उसके बाद में?
सर वो जो NASA में जो सिलेक्शन हुआ था सर, वो NASA में मैं सर पिछले साल दो दो हज़ार इक्कीस की मई से मैं NASA में काम कर रहा हूँ। जब पंद्रह मई दो हज़ार इक्कीस को मैंने उसके फ़ेज़ वन के लिए मैंने रजिस्ट्रेशन किया ऑनलाइन, और उसके बाद में जब अक्टूबर में उसका फ़ेज़ वन का रिज़ल्ट आया, और उस फ़ेज़ वन में मेरे साथ में सत्ताईस टीमें थी जो और उसमें जीती थी फ़ेज़ वन में, जिसमें से अट्ठारह अमेरिका की थी और दस जो है वो अन्य देशों से थी, जिसमें से भारत से मैं सिर्फ अकेला था। हाँ, और उसके बाद में जब इस चीज़ को लेकर के जब हमने आगे जाने का काम किया, जैसा जिला प्रशासन के पास, जिला अधिकारियों के पास, तो डीएम साहब तो थोड़ा थोड़ा बिज़ी रहते हैं, उनसे एक उनसे एक बार मिले, उन्होंने एक मिनट का समय दिया। उन्होंने कहा कि आप एडीएम सर से बात कीजिए। एडीएम के लिए ये लिख दिया कि आप इस बच्चे के इस बच्चे पर आप तुरंत कार्रवाई करें, आप अवश्य कार्रवाई करें, ऐसा एडीएम सर के लिए लिख दिया। तो जब एडीएम सर से मिले तो एडीएम सर ने, ना एडीएम सर से मिले हम तीन चार बार, उनकी बातें थी वो कुछ
मतलब शॉर्ट में ही बताइए, मतलब आपको प्रशासन से कोई पद मिल, मतलब कोई सहायता मिली?
नहीं नहीं नहीं।
जैसे आपको आगे बढ़ने के लिए कि आपने सराहनीय कोई प्रशंसा पत्र वगैरह, कोई सम्मान ऐसा कुछ?
नहीं सर सर ऐसा जिला प्रशासन की तरफ से ऐसा कुछ भी नहीं था। और जैसा समय सिटी मजिस्ट्रेट सर थे सं, संजय सर ना, उनका संजय सिंह नाम था। उन्होंने कहा जब ऐसे जब सम्मानित करने की बात आई, जब ऐसे आपने कहा प्रोत्साहित करने की, तो उन्होंने कहा हमारी वाइफ एक संस्था चलाती है। उन्होंने पर्ची पे वो संस्था का नाम लिख के पापा को दिया और उन्होंने कहा कि हम इसके माध्यम से, संस्था के माध्यम से आपको सम्मानित करा देंगे।
तो डायरेक्ट तौर पर उन्होंने कोई ए, मतलब सहायता नहीं की, ना कोई प्रशासन प्रशंसा पत्र जो कि मिलना चाहिए युवाओं को आगे करने के लिए। समाज सरकार कई कार्यक्रम बनाती है लेकिन उनका सूचनाओं का आदान प्रदान नहीं किया जाता है। और क्या था, ये वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप पहले वाली वीडियो को भी देख लें, तब आपको मामला साफ हो जाएगा। लेकिन उसके बाद जानना चाहेंगे, जो आपने हमारे चैनल को जो बाइट दी थी, अपना इंटरव्यू भी कह सकते हैं, उसके बाद क्या हुआ? कोई मेल वगैरह, कोई वहाँ से हेल्प NASA से, आगे क्या हुआ?
सर उसके बाद फ़ेज़ टू का जो रजिस्ट्रेशन शुरू हुआ जनवरी में और 28 फरवरी 2022 को वो बंद हुआ। तो रजिस्ट्रेशन उसमें कर दिया है और अभी जो है उनका एक प्रोसेसर है, एक मार्च से लेकर के और वो मेरे ख्याल से शायद मई तक वो सारा डाटा कलेक्ट करेंगे कि किस किस ने रजिस्ट्रेशन किया, कौन सी टीम पहले भी है और कौन सी नई टीम आई है, कौन कहाँ से है, वो सारा वो डाटा कलेक्ट करेंगे। और उसके बाद जो सैंपल की जो बारी आएगी सर, वो सैंपल की बारी हमारी अगस्त में आएगी। जो उनको सैंपल देना होगा, जो टेस्टिंग के लिए वो क्लिनिकल टेस्ट करेंगे, वो प्रैक्टिकली टेस्ट करेंगे, तो उसके लिए जो बारी आएगी वो अगस्त में है।
आपको ISRO की तरफ से सुना है कोई लेटर भी मिला, कोई प्रशंसा पत्र?
हाँ सर। सर ISRO की तरफ से जब ISRO को इस बात का पता चला तो ISRO ने भी काम को स्वीकारा है और इसनो और ISRO ने जो है ऐसा कहा कि हम भी ऐसी प्रतियोगिता करते रहते हैं, उसका भी ध्यान रखिएगा। तो अब तो तो अब उनका भी ध्यान रखा है। ये ये ISRO का ऑफिशियल लेटर है। उमा महेश्वरन सर ने, साइंटिफिक सेक्रेटरी हैं, उन्होंने ये ये लेटर भेजा है।
क्योंकि मैं ये लेटर इसलिए दिखाना चाह रहा था दर्शकों को, कुछ लोगों को क्या होता है कि जो कहते हैं ना कि जो जैसा देखेगा वैसा ही दिखता है, कि सामने गंदे को हरा ही हरा दिखता है, कि कहीं ये फेक वीडियो तो नहीं बना रहे हैं, कि NASA तो बहुत बड़ी संस्था है। क्योंकि अब ये इसको मतलब प्रमाणित किया ISRO ने, और ISRO बिना कोई जांच पड़ताल के मतलब प्रमाणित नहीं कर सकता। उन्होंने बाकायदा देख के कहा है कि मतलब आपने अच्छा प्रशंसा प्रशंसनीय काम किया है। तो इसके अलावा कोई आर्थिक रूप से NASA की तरफ से कोई सहायता वगैरह मिली?
सर NASA की तरफ से सर मिलनी थी दुबई में। सर दुबई में NASA ने एक प्रोग्राम रखा था, NASA और कैनेडियन स्पेस एजेंसी।
जी।
सर ये दोनों जो ऐसे स्पेस एजेंसी है, दोनों को साथ मिलके काम कर रही थी।
हम्म।
तो ये NASA की ऑफिशियल वेबसाइट से ये ये एक छोटा सा अंश है उसका।
हम्म।
उसमें जो अमेरिकन टीम है उनको NASA ने पच्चीस हज़ार यूएस डॉलर जो है वो दिए हैं इनाम के तौर पे और जो जो अंतर्राष्ट्रीय जो वो है टीम है उन्हें कनाडा ने तीस हज़ार कैनेडियन डॉलर दिए हैं इनाम के तौर पे, जो कि दोनों ही भारतीय रुपए में लगभग अट्ठारह लाख रुपए करीब बैठते हैं।
हम्म। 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 अच्छा।
तो ये जो है इन्हें इनाम देने के लिए ये दुबई में एक सेमिनार रखा गया था, एक प्रोग्राम रखा गया था, जिसकी जानकारी मेल के ज़रिए आई थी।
हम्म।
ये उस मेल का प्रिंट आउट है।
हम्म।
लेकिन पासपोर्ट नहीं था और इस वजह से वहाँ जा नहीं पाए और इसकी वजह से जो हमारा तीस हज़ार कैनेडियन डॉलर है वो पहले, हाँ, भारतीय अठारह लाख रुपए वो जो है वो पहले दुबई में और अब वो फ़िलहाल कनाडा में कनाडा में है।
मतलब भारतीय अठारह लाख रुपए।
और इसकी जानकारी जो थी ये सेमिनार होने से दो दिन पहले ही मिली थी। अगर पासपोर्ट को अप्लाई भी करते तो जब तक प्रोग्राम था जब तक मिल नहीं पाता पासपोर्ट, लेकिन अब अप्लाई कर चुके हैं। अब अगर कोई भी कहीं भी ज़रूरत पड़ेगी जाने की तो जान हम जा सकते हैं।
बिल्कुल, एक मिडिल परिवार के लिए, एक मध्यम निम्न परिवार के लिए अठारह लाख की पूंजी एक बहुत मायने रखती है। और तो क्या मतलब ये मतलब बाद में नहीं मिल सकती, कोई कोशिश की है?
हाँ सर, ऐसी कोशिश की है और ऐसा अपना इनाम लेने के लिए हमने एक कनाडा की जो एम्बेसी है हमारी दिल्ली में उसको एक लेटर डाला है, एक रक्षा वो विदेश मंत्रालय को हमने लेटर डाला है कि उस लेटर में सारी चीज़ें बताई है कि ऐसा ऐसा मतलब हमारे साथ जो जो कुछ भी हुआ उसे विस्तार में उसके लिए एक लेटर डाला है।
हम्म।
पहले तो कनाडा की एम्बेसी को हो और हमारे विदेश मंत्रालय को, जो हमारे एस जयशंकर है विदेश मंत्री, उनके लिए।
हम्म।
तो अभी फ़िलहाल उनकी तरफ से कोई आंसर नहीं आया है, लेकिन हमारा जो है वो लेटर उनके पास पहुंच चुका है।
अच्छा।
ये ISRO का लेटर आने में भी एक महीने का टाइम लगा था, क्योंकि जब वो जब वो लेटर देखते हैं तो वो पहले पूरी पूरी जांच पड़ताल करते हैं, उसके बाद ही उसका कोई रिप्लाई देने का काम करते हैं।
क्या उम्मीद लग रही है आगे, मतलब आपको NASA में मौका मिलेगा और आगे अपनी लाइफ में क्या करना चाहते हो?
सर NASA में जैसा हमने कहा NASA में मौका मिलेगा, तो सर मौका तो हमें मिल चुका है सर, उसका जो फेज़ वन है वो क्लियर कर चुके हैं, लेकिन उसका जो इनाम है वो हमारा अभी अभी कनाडा में है। लेकिन अब क्योंकि जो जो मेरा रॉ मटेरियल है, जो प्रोडक्ट है मेरा, वो वो पूरी दुनिया में जो है वो सबसे यूनिक है, ऐसा ऐसा मुझे लगता है। क्योंकि ऐसा क्योंकि NASA की वेबसाइट में एक एक पोर्शन था, उसमें सारी चीज़ें बता रखी थी कि किस टीम ने क्या भेजा है, मतलब जैसा हमने उनको बताया उसमें कुछ अपने NASA ने शब्द जोड़ के उसका एक वो पूरा चार्ट तैयार किया।
अच्छा।
तो उसमें जैसा जैसा मेरा था ऐसा और किसी का मैच नहीं किया।
अच्छा।
और
तो ये आपके लिए बहुत ही मतलब अच्छी बात है। आ- आपकी क्या पूरे आपके जो पेरेंट्स हैं, पूरा समाज है, पूरी सोसाइटी है और पूरे भारत के लिए गर्व की बात है कि जो NASA में जो कंपटीशन करवाया था, जो प्रतियोगिता ली थी, उसमें एक भारत के मतलब छोटे से मतलब एरिया कह सकते हैं इस नंदग्राम को, वहाँ से लड़के ने इसको फाइट किया है। आपके पिताजी भी मौजूद हैं, उनसे भी बात करेंगे अजय। तो सर क्या कहना चाहोगे अपने बच्चे के बारे में?
बच्चे के लिए हमारे पास बहुत सारी शुभकामनाएं हैं और हम चाहेंगे ऐसे बहुत सारे बच्चे इस तरह के कंपटीशन में भाग लें, बढ़ चढ़ के हिस्सा लें और प्रथम आने का हमें रहेगा कि ऐसे बच्चे प्रथम आएँ और हमारी छोटी सी कॉलोनी जिला गाजियाबाद और हमारे इंडिया का नाम रोशन करने का काम करें। ये हमारी शुभकामनाएं हैं इन बच्चों के लिए।
तो इसके भविष्य के बारे में क्या सोचा है आपने?
भविष्य का बच्चा साइंटिस्ट लोगों के साथ काम कर रहा है, इसको रुचि उसी विभाग में लेने की चल रही है, तो मैं तो चाहूँगा जहाँ ये बच्चा जाना चाहता है, रास्ता बहुत अच्छा है मेरे देश के लिए, मेरे गाजियाबाद के लिए, मेरे नंदग्राम के लिए, और सबसे बड़ा भाग्य तो मेरे लिए कि इस बच्चे ने इस छोटी सी उम्र में वहाँ तक जाने का काम किया है। हम लोग तो सोच भी नहीं सकते थे। तो मैं इसके लिए पूर्ण बहुमत से तैयार हूँ। मैं इसके लिए कुछ भी करके इसको टारगेट इसका दिलाने को तैयार हूँ।
देश के तमाम जो पेरेंट्स हैं, जो उनके बच्चे छोटे छोटे पढ़ रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, उनके भी सपने हैं, देश के तमाम पेरेंट्स को क्या संदेश देना चाहोगे हमारे चैनल के माध्यम?
सभी छोटे-छोटे बच्चों को, उनके पेरेंट्स को मैं कहना चाहूँगा, जैसे अभी ISRO का एक छोटा सा यूवी का नाम से एक कंपटीशन बीच में निकला है, उसमें कुछ बच्चों ने पार्टिसिपेट किया है और कुछ बच्चों ने स्टेप वन, टू एंड थ्री क्लियर किए हैं। स्टेप फोर की कंडीशन में अभी वो सब हैं। तो उन बच्चों के लिए भी बहुत सारी शुभकामनाएं हैं मेरी तरफ से कि उन बच्चों को मौका मिले ISRO हेडक्वार्टर्स में उनको रहने का, और साइंटिस्ट विभाग जो हमारा है इंडियन रिसर्च स्पेस ऑर्गेनाइजेशन के नाम से, वहाँ इन बच्चों को रहने और रहने का उनके सहयोग की बहुत ज़रूरत है इन लोगों को, और वो सपोर्ट कर रही है हमारी गवर्नमेंट और ISRO विभाग।
जी सर, शुक्रिया मैं समय देने के लिए। अजय, आपका भी बहुत बहुत। हाँ।
सर सर धन्यवाद तो आपका सर, हमारी बात आप जनता तक पहुँचा रहे हैं।
नहीं, हम देखो, हमारा तो ये दायित्व बनता है कि कोई भी ऐसी कला है, किसी भी क्षेत्र में कला है, जैसे आपने साइंस में और साइंटिस्ट बनने में आपकी रुचि है, कोई साहित्य में रखता है, कोई डांस में रखता है, जिस तरीके से युवाओं का है, तो हमारा तो काम है ये खबर दिखाना। फिलहाल आप सभी का समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और साथियों, आपसे भी निवेदन है कि इस बच्चे के वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देश और दुनिया में फैलाइए, क्योंकि बहुत ही हमारे लिए एक महत्वपूर्ण खुशी का विषय है। तो आप देखते रहिए JANHIT AWAZ. मैं ब्रजमोहन, नमस्कार।